कि नमस्कार दोस्तों अतुलिया कुछिंग में आपका स्वागत है जैसा कि आपको इस्क्रीन पर दिख रहा है डिस्वी साइट पर यह नोटिस अप्लोड हुआ है यह है रिजेक्शन नोटिस कल एक नोटिस आया हुआ था नोटिस जो की था असिस्टेंट टीचर के लिए उसी में जो है नेक्स्ट नोटिस आया हुआ है रिजेक्शन नोटिस चलि इसको देख लीते यह रिजेक्शन नोटिस नमर है 635 जो काटार्या रोल नमर दिशब इस अधिस अधिस अप्यर्ट इन दैव। online examinations held on 19th November 2019 for the post of assistant teacher postcode 16 obliq 19 whereas the DSSB by its order number this and this dated 2nd November 2019 had already devoured miss Anju Kataria data but this and this details for the reason that the candidate was found adopting unfair means in the exemption for postcode double eight obliq one seven assistant teacher nursery conducted by DSSB miss Anju Kataria was devoured from future exemption of DSSB for a period of 15 years with its fact 2nd September 2018 this is bad news or is here to miss Anju Kataria के नाम से जो रोल नमर आपको यहां पर दिख रहा है इनका एक्चली में इन्होंने पहले के एक्जाम दिया था पोस्ट कोड 88 बटर 17 का जिसमें इनको डिबेट किया गया था और इनको डिबेट करने के बाद मतलब अप्लाइ किया और एक्जाम के लिए अटेंप्ट हुआ और दोबारा फिर वही हुआ चुकि पहले ही इनको माना किया जा चुका था तो चलिए एक बहुत ही बैड नीज है देर्फोर इन विए अबब अब पंदरा साल तक लिए कोई डिए सबी कोई एक्जाम में यह बैटने सकती ठीक है फोर्थ पॉइंट कहता है डिए सब्सक्राइब रिजर्फ दर राइट और राइट और राइट रिए एक था रिजर्फ नोटिस जो कि मैंने आप सियर किया चलिक दूसरा भी रिजर्फ नोटिस आया हुआ है उसको देख लेते हैं दूसरा जो रिजर्फ नोटिस है यह नोटिस नमर्च नॉटिस नॉमर 636 यह वार्यास श्रीपंकर देया रोल नमर्ट इस एंडिस अप 19th November 2019 for the post of assistant teacher nursery post code 16 19 whereas the DSSB via its order number so and so dated 11th December 2019 had already debiered Sripankaj's Dehya roll number this and this father's name this and this for the reason that the candidate was found indulging in unaffair means, malpractices and criminal activities so and so assistant teacher by DSSB board actually क्या हुआ कि यह जो exam अभी हुआ था November में जिसका result आया हुआ है उसमें इनका जो है पंकर जी का पुछ unfair means में पाया गया इनको इस्तिमाल कर रहे थे जिसके वज़े से इनको deviate किया गया है पंद्रह साल के लिए यानि कि पंद्रह साल तक यह DSSB board में कोई exam नहीं दे सकते चीक है यह भी bad news देखा जाए तो तो यह था एक information जो कि मैंने आपके सबसेर किया बाकिस तरह के और भी latest information के लिए आप चाहते ह आप में कमेंट से भी कर सकते हैं मिलते हम रुक फिर एक दूसरी वीडियो में जहां पर इस तरह के में कुछ और बाते करेंगे तब तक इस वीडियो के तुना त्वियास देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद ओके थेंक्यू बबाद